एक प्रश्न आया है कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों एक जैसे ही हैं, श्रमण कहे जाते हैं। फिर बौद्ध धर्म तो दुनिया भर में खूब फैला, लेकिन जैन धर्म नहीं फैला, उसका क्या कारण है? ये प्रश्न है। आइए इस पर कुछ चिंतन करते हैं। पहली बात तो ये तथ्य गलत है कि जैन धर्म विदेशों में नहीं फैला। जैन धर्म भी भारत के बाहर विदेशों में खूब गया, प्राचीन काल में भी गया और वर्तमान में भी खूब पाया जाता है। पार्श्वनाथ के काल में तो चार हज़ार दिगंबर जैन साधु यूनान में पाए जाते थे, ऐसा विश्वम्भरनाथ पांडे ने भारत सरकार से प्रकाशित पुस्तक विश्व सभ्यता और मानव संस्कृति में लिखा है। यूनान में बहुत जैन धर्म था, जर्मनी में था, जापान में था, चाइना में था, अमेरिका में था, ब्रिटेन में था और आज भी है। इन कंट्रीज में आज भी आज भी अमेरिका के करीब 22-23 विश्वविद्यालयों में जैन धर्म पढ़ाया जाता है। पचासों वहाँ जैन मंदिर है, हजारों नहीं लाखों जैन धर्म के अनुयायी पाए जाते हैं। हम जाते हैं, अपनी आँखों से देखते हैं। मास्को यूनिवर्सिटी में खूब जैन धर्म पढ़ाया जा रहा है, लोग पढ़ रहे हैं। चारों तरफ जो लोग जैन नहीं हैं वे भी जैन सिद्धांतों को पढ़ रहे हैं, उनसे प्रभावित हो रहे हैं, ये स्वीकार कर रहे हैं कि जैन धर्म एक जीवन जीने का सुंदर विज्ञान है। यदि उसको माना जाए तो हमारी पर्यावरण प्रदूषण की, आतंकवाद की आदि समस्याएँ समाप्त हो जाएगी। बड़े-बड़े सामाजिक चिंतक, राजनीतिज्ञ, वैज्ञानिक समय-समय पर इस तरह के विचार व्यक्त करते हैं। जैन धर्म से अत्यधिक प्रभावित रहते हैं, उनका उसका उल्लेख करते हैं, उस पर लेख लिखते हैं। जैन ही जैन धर्म की बात कहते हो ऐसी बात नहीं है, बल्कि और लोग भी जैन धर्म की खूब हृदय से प्रशंसा करते हैं। तो जैन धर्म भारत के बाहर खूब है, वो विदेशों में नहीं गया, ऐसा कहना गलत है। लेकिन फिर भी एक बात और मैं यहाँ महत्वपूर्ण कहना चाहता हूँ कि जैन धर्म का और भी अधिक प्रचार प्रसार हो सकता था, ये बात सच है। फिर भी ये बात आपकी सच है कि जैन धर्म का और भी अधिक व्यापक प्रचार प्रसार हो सकता था, जो नहीं हुआ। और उसके पीछे क्या कारण रहा, तो मैं थोड़ा गहराई से इस पर चिंतन करता हूँ कई बार, तो मुझे दो बातें समझ में आती है। एक बात तो ये समझ में आती है कि जैनों ने सदाचार पर, खान पान पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया। उन्होंने एक तरह से अपन कह सकते हैं कि उन्होंने एक तरह से अपने स्तर को ऊंचा उठाकर रखना ज़्यादा ज़रूरी समझा संख्या बढ़ाने की बजाय। उन्होंने क्वांटिटी की चिंता किए बिना क्वालिटी पर ज़्यादा ध्यान रखा और जो बात एक हिसाब से ठीक भी है। तो एक कारण तो ये रहा कि उन्होंने बहुत अधिक शुद्धता का, शुद्ध आचार विचार का उपदेश दिया। दूसरे लोगों ने इस बात पर ध्यान नहीं दिया। उनके यहाँ तो मद्य, मांस, मधु सब का सेवन करते हुए भी उस धर्म के साधु तक हो जाते हैं। तो ऐसे धर्म को मानने में लोगों को सुविधा है कि जिसमें हम हम पर किसी तरह का कोई खान पान का प्रतिबंध नहीं है, तो वो उसको स्वीकार करना, मानना थोड़ा उन्हें उचित लगता है, सरल लगता है। इसलिए भी जैन धर्म का प्रचार प्रसार थोड़ा कम रहा। लेकिन इसके अलावा एक और भी इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात मेरे चित्त में आती है, और वो ये है कि ये बात ठीक है कि हमने आचार विचार पर जोर दिया, लेकिन हमने उसे इतना ज़्यादा जोर दे दिया बहुत ज़्यादा ज़ोर दे दिया, उसे हमने जैनत्व की कसौटी ही बना दी, हमने एक ऐसा थर्मामीटर बना दिया कि हमने किसी व्यक्ति को सामान्य जैन भी नहीं रहने दिया छोटे छोटे आचार के कारण। हमने थोड़ा उदारता से चीज़ों को सोचा नहीं। व्रती आदमी सदाचारी बहुत होता है, लेकिन जैन धर्म में जैन होने के लिए इतनी कठिन शर्तें नहीं है। वहाँ अविरत सम्यक दृष्टि को भी जैन कहा, जिसके किसी तरह का कोई व्रत जैन शास्त्रों के हिसाब से अगर कोई व्यक्ति जैन होने के लिए न्यूनतम शर्त पूरी करे तो वो बस इतनी सी है ज़्यादा से ज़्यादा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा सप्त व्यसन का त्यागी हो। उसके बाद में और कोई शर्त नहीं है। जो व्यक्ति सप्त व्यसन का त्यागी हो, वीतरागता की श्रद्धा रखता हो, जैन सिद्धांतों पर आस्था रखता हो, वो व्यक्ति जैन है, उसके लिए और कोई शर्तों की आवश्यकता नहीं है। और इस बात को यदि हम ठीक से बताते, समझाते तो बहुत अच्छा रहता। जैन धर्म का व्यापक प्रचार प्रसार होता। हमने जो छोटी छोटी बात के कारण कोई व्यक्ति रात्रि में भोजन कर लेता है तो हम उसका बहिष्कार कर देते हैं कि ये जैन नहीं है। कोई व्यक्ति आलू खा लेता है तो हम उसका घर से, जाति से बहिष्कार कर देते हैं। कोई अपनी प्रेमिका से विवाह कर लेता है, वो दूसरी जाति की है तो हम उसका बहिष्कार कर देते हैं। ऐसे हमारे यहाँ छोटी छोटी बातों के कारण जो हमारी समाज में और हमारे वक्ताओं में जो बहिष्कार की एक आदत विकसित हुई, एक संकीर्णता विकसित हुई, उसके कारण जैनों की जनसंख्या कम हुई, जैनों का प्रचार प्रसार भी कम हुआ। यदि आज भी जैन वक्ता इस बात को समझ लें और थोड़ी उदारता दिखाएँ तो जैन धर्म का व्यापक प्रचार प्रसार हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि सब रात्रि भोजन करो, जमीकंद का सेवन करो, ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ। इनका अपना महत्व है, लेकिन ये जैनत्व की कसौटी नहीं है। रोज मंदिर जाना बहुत अच्छी बात है, लेकिन रोज मंदिर जाना जैनत्व की कसौटी नहीं है।
इसलिए हमको पानी छान कर पीना अच्छी बात हो सकती है, लेकिन पानी छान कर पीना जैनत्व की कसौटी नहीं है। हमने इनको कसौटी बना दी, हमने इनको थर्मामीटर बना दिए, ये हमारी गलती है। कोई भी व्यक्ति जैन हो सकता है जो मद्य मांस का त्यागी हो और वीतरागता पर, वीतरागता में आस्था रखता हो, अहिंसा में आस्था रखता हो, वो व्यक्ति जैन है। मैं तो जैनत्व की कसौटी सिर्फ इतनी सी मानता हूँ कि जो अहिंसा में आस्था रखता है और वीतरागता में आस्था रखता है वही जैन है। यदि इस कसौटी को साथ लेकर के यदि जैन दर्शन को पढ़ा पढ़ाया जाए, समझा समझाया जाए, तो आज भी जैन धर्म का बहुत व्यापक स्तर पर प्रचार प्रसार हो सकता है, ऐसा मेरा मानना है। जय जिनेंद्र।